Hello everyone, welcome to my channel Indian Front. जिस तेज़ी से आज के टाइम inflation बढ़ती जा रही है, उसी तेज़ी से लोगों को जॉब से निकाला जा रहा है। आपने न्यूज़ में सुना होगा, हाल ही में बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे कि ट्विटर, गूगल, फेसबुक ने अपने एम्प्लॉयज़ को फायर कर दिया। तो क्या हम सब एक Global recession की तरफ बढ़ रहे हैं? अगर हाँ, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा इंडिया पर, ये सब हम जानेंगे आगे इस वीडियो में। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे पूछूंगा एक सवाल। हाल ही में इंडिया की किस कंपनी ने स्पेस में विक्रम एस नाम के रॉकेट को भेजा है? आपके ऑप्शंस है Agnikul Cosmos, Skyroot Aerospace, Rocket Lab, Pixxel. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इकोनॉमिक recession क्या होता है। तो इसका सिंपल मीनिंग है इकोनॉमिक slowdown. ये एक ऐसा पीरियड होता है जब किसी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ रुक जाती है। अब आप पूछोगे कि कैसे पता चलता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ रुक गई है और कंट्री recession में जा चुकी। तो देखिए, ये जानने का एक सिंपल थंब रूल है, जब भी किसी कंट्री की जीडीपी लगातार डिक्लाइन करे छः महीनों तक, तब माना जाएगा कि वो कंट्री आ चुकी है recession में। तो क्या आज के टाइम ऐसा हो रहा है? जी हाँ, बिल्कुल। कई देश आज के समय recession की तरफ बढ़ रहे हैं और मोस्टली ये वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जैसे कि United States, Canada, United Kingdom और यूरोपियन यूनियन। नाउ आप ये जान के हैरान होंगे कि China, जापान, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया भी recession की तरफ बढ़ रहे हैं। आज के समय दुनिया की तीन largest economies United States, China और यूरोपियन यूनियन किसी भी टाइम recession की चपेट में आ सकते हैं। लेकिन अब आप पूछ सकते हो कि ये कंट्रीज़ तो इकोनॉमिक पावर हाउस हैं, फिर ये कैसे recession में जा सकती हैं? तो ऐसा होने के ना कई रीजंस हैं, जैसे कि tightening monetary policy, rising cost of living, high commodity prices और टाइट फाइनेंशियल कंडीशंस। इन्हीं फैक्ट्स की वजह से ये ह्यूज इकोनॉमीज एकदम एज पर खड़ी हैं और एक बार ये कंट्रीज recession में गिरी तो अपने साथ ये global economy को भी ले डूबेंगी, ऐसा कहना है वर्ल्ड बैंक का। अगर हम अमेरिका की इकोनॉमी देखें तो आज भी ये दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, लार्जेस्ट इंपोर्टर है गुड्स एंड सर्विसेज का और दुनिया की पूरी जीडीपी का वन फोर्थ हिस्सा है। ऑल इन ऑल यूएसए की एक डोमिनेंट रोल है ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट में। तो कल को अगर अमेरिका में recession आता है तो उसका इफेक्ट हमको पूरी दुनिया पर देखने को मिलेगा, क्योंकि आज पूरी दुनिया के देश एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं। इसे हम डोमिनो इफेक्ट भी बोलते हैं, जहां एक सिचुएशन चेन रिएक्शन की तरह हर जगह फैल जाती है। अगर हम हिस्ट्री में हुए रिसेशंस की बात करें तो सारे रिसेशंस कहीं ना कहीं से यूएसए की स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ से जुड़े हुए थे। नाउ यूएसए की इकोनॉमी का जो सबसे पहला इम्पैक्ट होता है वो होता है यूरोप पर, और इस बार ऑलरेडी यूरोपियन यूनियन recession के रिस्क पर खड़ा है। यूरोपियन यूनियन में तो वॉर की वजह से एनर्जी प्राइसेस इतने हाई हो चुके हैं कि लोगों का इलेक्ट्रिसिटी बिल लाखों में आता है। अब क्वेश्चन ये है कि इस इकोनॉमिक slowdown का सबसे बड़ा इम्पैक्ट किन देशों पर देखने को मिलेगा। तो अकॉर्डिंग टू ब्लूमबर्ग रिपोर्ट वो कंट्रीज हो सकती हैं जर्मनी, स्वीडन और यूनाइटेड किंगडम। इन देशों में तीन महीने का इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है।
अगर हम टेक्निकली देखें तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि यूके तो ऑलरेडी recession में है। यूके की इकोनॉमी श्रंक हुई है और इनका इकोनॉमिक आउटपुट भी 0.2 परसेंट से और गिर गया है थर्ड क्वार्टर में। बैंक ऑफ इंग्लैंड का ये कहना है कि ये recession दो साल से ज़्यादा टाइम तक रह सकता है। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि इन सब के बीच इंडिया कहाँ स्टैंड करता है, क्या इंडिया को भी recession का डेंजर है? तो इसका जवाब है, फिलहाल के लिए तो India is not at the risk of recession. लेकिन ऐसा क्यों है, ये समझने के लिए काफ़ी रीजंस हैं। जैसे कि पहला तो ये कि इंडिया का जो एक्सटर्नल डेट है वो काफ़ी कम है as compare to other countries. दूसरा ये कि इंडिया का जो वर्क पॉपुलेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। थर्ड रीज़न है इन्वेस्टमेंट्स। इंडिया ने पेंडेमिक के बाद विटनेस किए हैं large inflows of foreign investments, क्योंकि हमने एक ऐसा इकोसिस्टम क्रिएट किया है कंपनीज के लिए जहां वो ग्रोथ भी कर सकती हैं और लोकल पॉपुलेशन को एम्प्लॉयमेंट भी दे सकती हैं। इन्हीं सब रीजंस की वजह से इंडिया recession से बच सकता है। और अगर आप में से कोई recession हिट कंट्रीज में रहता है तो आप एक्सपीरियंस करोगे high level of inflation, job cuts, high unemployment या फिर सैलरी कट्स। अगर आप इन सबसे बचना चाहते हो तो आपको बढ़ानी पड़ेगी अपनी सेविंग्स और साथ ही आपको अपग्रेड करना होगा अपने प्रोफेशनल रिज्यूमे को, ताकि आपकी जो जॉब है वो recession प्रूफ बन सके। और आपको नॉलेज भी रखनी पड़ेगी कि मार्केट में कौन सी चीज़ें महंगी हो रही हैं, ताकि आप अननेसेसरी एक्सपेंडिचर को कट डाउन कर सकें। और अब हम जान लेते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, Skyroot Aerospace. यहाँ करते हैं हम इस वीडियो का एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe, share and comment. Have a great day. Thank you.